नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम है ShatruhanGautam, इंचार्ज प्रधानाध्यापक, junior high school, Manpur, block Kachhauna, district Hardoi. आप सभी मित्रों का मेरे यूट्यूब चैनल पर स्वागत है। इस वीडियो के माध्यम से मैं आपको फार्म 16 के बारे में कुछ डिटेल से बात करना चाहूँगा। अगर आप लोग इनकम टैक्स के दायरे में आते हैं तो आपको फार्म 16 आपके डिपार्टमेंट से उपलब्ध कराया जाता है, जिसमें आपके जिसमें आपके उस सत्र के यानी कि उस फाइनेंशियल ईयर के जितनी भी इनकम आपके सैलरी अकाउंट में होती है और उसके ऊपर जितने भी आपके चार्जेस या डिडक्शन होने के बाद आपकी जो इनकम बचती है उसकी पूरी डिटेल उसमें दी रहती है। तो आपको अभी आपको पता है कि आपको इनकम टैक्स रिटर्न भरना होता है, तो अभी आपको फार्म 16 हो सकता है मिल गया हो, हो सकता है किसी किसी विभाग में अभी कहीं कहीं नहीं मिला है। तो जिनको मिल गया है या नहीं मिला है वो सभी लोग इस वीडियो को देख लें, क्योंकि इसके बाद इनकम टैक्स रिटर्न मैं आपको लाइव फाइल करके दिखाऊंगा। मैं लगातार 2-3 साल से अपना रिटर्न भर रहा हूं और अपने साथियों का भी भर रहा हूं। इससे पहले मैं वीडियो नहीं बना रहा था, अभी इसी जल्दी से ही मैंने अपने यूट्यूब चैनल पे वीडियो बनाना शुरू किया है। तो इस बार मैं आपको लाइव दिखाऊंगा कि मैं कैसे अपना इनकम टैक्स भरता हूं। आप भी अपना इनकम टैक्स अपने मोबाइल से ही भर सकते हैं, कोई पैसा खर्चा करने की ज़रूरत नहीं है। तो उससे पहले आपको बेसिक थोड़ा समझना पड़ेगा, क्या <clears throat> इसके स्लैब्स हैं, क्या इसकी फार्म 16 है और कौन-कौन सी इसमें सेक्शंस चलते हैं। तो उनके सारे वीडियो मैं यहाँ पे वन बाई वन आपको देने वाला हूँ। तो हमारे चैनल पर अगर आप पहली बार आए हैं तो प्लीज़ हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर दें, बेल आइकन को भी दबा दें ताकि अन्य वीडियो के नोटिफिकेशन आपको सबसे पहले मिल सके। चलो शुरू करते हैं वीडियो। स्क्रीन पे एक फॉर्म 16 का ये फ़ोटो है। इसमें आप देखेंगे इसके कई सेक्शन होते हैं, कई पार्ट होते हैं। इन पार्टों को जानने से पहले आपको इनकम टैक्स के स्लैब के बारे में जानकारी होनी चाहिए। तो स्लैब पे मैंने अभी एक वीडियो अपलोड किया है, उसको आप देख सकते हैं। आई बटन में उसका लिंक दिया रहेगा और उसका डिस्क्रिप्शन बॉक्स में भी उसका लिंक दिया रहेगा, उसको आप देख लें ताकि आपको स्लैब पता चल जाए किस इनकम तक आपको कितना टैक्स देना है। तो यहाँ पे जो फर्स्ट पार्ट आप देख रहे हैं फॉर्म 16 में, ये इसमें आपकी बेसिक डिटेल रहती है। यहाँ पे आप देख सकते हैं ये आपका फर्स्ट पार्ट है। इसमें आपका यहाँ पे देखिए जो आपका डिडक्टर है उसका पैन नंबर रहता है, उसका टैन नंबर डिडक्टर का रहता है, और जो एम्प्लॉय है यानी कि जो जैसे हम टीचर हैं, हम अपने डिपार्टमेंट में जॉब कर रहे हैं, तो हमारा जो डिपार्टमेंट है वो हमारा डिडक्टर होगा, यानी वो हमसे हमारे टैक्स को डिडक्ट करेगा। और ये पैन एम्प्लॉय यानी कि जो एम्प्लॉय है उसका यहाँ पे पेन दिया रहेगा। तो मैंने ये पेन हाइड कर दिया है और यहाँ पे नाम रहेगा आपका। तो इतनी चीज़ें आपको मैच करानी होंगी, देखना होगा आपके पैन और आपके नाम में कोई गलती नहीं होना चाहिए। अगर मान लीजिए बाई चांस इसमें कोई गलती होती है तो इसको आपको तुरंत ही अपने विभाग को एक एप्लीकेशन के माध्यम से सूचित करना होगा। कई लोगों की कभी-कभी इसमें गलतियाँ हो जाती हैं, तो इसको आप संशोधन करवा लीजिए, ये आराम से संशोधित हो जाएगा। अपने विभाग को एक बार सूचित कर दें। इसके बाद फिर यहाँ पे आपका देखेंगे एड्रेस रहेगा और यहाँ पे ये देखिए ये असेसमेंट ईयर रहेगा। असेसमेंट ईयर जो होता है आप देखिए इसमें लिखा है 2020-21 और ये आपका पीरियड विद the employer, यानी कि किस डेट से किस डेट के बीच में आपका जो इनकम है और उस पर जो टैक्स लग रहा है उसकी डिटेल यहाँ पे दी रहेगी। तो आप देख सकते हैं यहाँ पे दिया है एक चार दो हज़ार उन्नीस से इकतीस तीन दो हज़ार बीस तक, यानी कि आप कह सकते हैं जो आपका फाइनेंशियल ईयर है वो 2019 से 2020 है। तो फाइनेंशियल ईयर और असेसमेंट ईयर में एक साल का डिफरेंस होता है। असेसमेंट ईयर जो एक साल आगे रहता है, फाइनेंशियल ईयर आपका जो साल का इनकम रहती है वो होता है। तो इसको थोड़ा सा समझ लीजिए क्योंकि इसमें लोग कंफ्यूज हो जाते हैं असेसमेंट ईयर और फाइनेंशियल ईयर में। तो ये पार्ट आपका हो गया। अब हम लोग इसके बाद आगे आते हैं पार्ट बी में। यहाँ पे देखिए पार्ट बी लिखा हुआ है और यहाँ पे लिखा हुआ है detail of salary paid and any other income and tax deducted. तो यहाँ पे जितने भी आपकी सैलरी अकाउंट में जितनी सैलरी आती है या और अदर जो इनकम आती है वो, और उसके बाद जो आपका टैक्स डिडक्ट होगा वो यहाँ पे इंक्लूड रहेगा। अब देखिए यहाँ पे एक टर्म आता है ग्रॉस सैलरी। तो अभी जब मैंने एक वीडियो बनाया था तो उसमें एक ग्रॉस सैलरी का कैसे निकाला जाता है उसका मैंने एक तरीका बताया था, तो उसको मैं यहाँ पे आपको दिखाना चाहूँगा। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं जो टोटल इनकम निकालने का एक तरीका होता है उसमें मैंने बताया था gross income minus deduction under chapter, जो भी चैप्टर के अंडर से आपके डिडक्शन हुए हैं उनको माइनस कर दिए। तो यहाँ पे मैंने एग्जांपल दिया था, मान लीजिए आपकी ग्रॉस इनकम है सात लाख और जिसमें से डिडक्शन हो रहा है आपका दो लाख, तो आपकी जो टोटल इनकम बनेगी वो पाँच लाख बनेगी। इस पे आपका इनकम टैक्स यानी कि कैलकुलेशन होगा। अब इसको हम लोग जो ये फॉर्म 16 दिया है इसमें एग्जाम्पल के तौर पे देखेंगे, क्लियर हो जाएगा आपका। तो अब आप यहाँ पे देखिए, यहाँ पे जो ग्रॉस सैलरी है यानी कि जो टोटल इनकम आपके खाते में आई है वो यहाँ पे देखिए छः लाख पाँच हज़ार इक्कीस रुपये, ये जिसका भी ये फॉर्म 16 है उनके खाते में आई है। ये मेरा फॉर्म 16 नहीं है क्योंकि मुझे मेरे विभाग का अभी प्राप्त नहीं हुआ है। जैसे ही प्राप्त होगा तो मैं उस पर अगला वीडियो उसी के माध्यम से बनाऊंगा। तो अभी आप देख सकते हैं ये जिनका भी है उनको छः लाख पाँच हज़ार इक्कीस रुपये प्राप्त हुआ है टोटल फाइनेंस ईयर में। तो ये हो गई आपकी ग्रॉस सैलरी। इसके बाद यहाँ पे देखिए नीचे कोई आपका value of the form वैल्यू ऑफ परक्यूटीज़ में कुछ नहीं है और profit in lieu of salary under section तेरह में भी कुछ नहीं है। तो यहाँ पे टोटल सैलरी इनकी जो ग्रॉस इनकम है वो आपकी यही हो गई। अब हम लोग आगे बढ़ते हैं। आप यहाँ देखेंगे, यहाँ पे लिखा है अलाउंसेस। तो अलाउंसेस में आपका जो एक होता है नंबर वन पे, वो होता है एच आर ए। तो एच आर ए पे मैं एक आपको डिटेल वीडियो बनाऊंगा, क्योंकि एच आर ए कैलकुलेशन में थोड़ी सी दिक्कत होती है। हमारे पास दो तरह से एच आर ए होते हैं, एक होता है सरकारी विभाग में जिनको एच आर ए मिलता है और एक होता है जिन विभागों में एच आर ए नहीं मिलता है। तो दो कंडीशंस होती हैं, दोनों कंडीशंस में अलग-अलग इसका कैलकुलेशन होता है और उस कैलकुलेशन को मैं बाकायदा आपको अगले वीडियो में बताऊंगा कि कैसे आप एच आर ए अपना कैलकुलेट करें। ये बहुत से लोग छोड़ देते हैं, जबकि ये छोड़ना नहीं होता है, आपको विभाग देता है, आपको इसमें शो करना होता है और उसके बाद ये पैसा आपका माइनस हो जाता है आपकी ग्रॉस इनकम से। तो यहाँ पे इन्होंने नहीं दिखाया है, तो ये आपको दिखाना चाहिए, इसके बारे में आपको आगे बताऊंगा डिटेल से, इस पर एक वीडियो दूंगा। एच आर ए आपको कैसे माइनस करना है, उसका क्या फार्मूला होता है, कैसे उसे निकालना है, दोनों तरीके से, जिनको विभाग से प्राप्त होता है एच आर ए उनको भी और जिनको विभाग से एच आर ए प्राप्त नहीं होता है उनको भी। तो आगे बढ़ते हैं। आगे देखिए दिया है मेडिकल रिम्बर्समेंट, यहाँ पे भी कोई इनको खर्च नहीं दिखाया गया है। और चिल्ड्रन हॉस्टल अलाउंसेस, यहाँ भी कोई खर्च नहीं दिखाया गया है। तो इस तरीके के खर्च यानी कि मेडिकल और चिल्ड्रन हॉस्टल अलाउंसेस पे भी आप अपने खर्च दिखा सकते हैं अगर वो खर्च होते हैं आपके कहीं भी। तो इसके बाद भी आपकी ग्रॉस सैलरी उतनी ही बची क्योंकि और कुछ नहीं बढ़ रहा है। अब हम लोग आगे देखते हैं। अब आते हैं डिडक्शंस पे। तो यहाँ पे डिडक्शंस पे जब आएंगे तीसरे चौथे नंबर पे डिडक्शन में, तो यहाँ पे देखिए आपको एक स्टैंडर्ड डिडक्शन मिलता है। तो स्टैंडर्ड डिडक्शन जो इस बार था वो था पचास हज़ार का। तो अब आपकी जो सैलरी थी, ग्रॉस इनकम थी छः लाख पाँच हज़ार इक्कीस रुपये में से ये पचास हज़ार सीधे माइनस हो जाएगा और आपकी सैलरी बचेगी, जो ग्रॉस इनकम आपकी बचेगी वो पाँच लाख पचपन हज़ार इक्कीस रुपये बची। तो ये आपका ग्रॉस इनकम। अब आप धीरे धीरे देखेंगे कि कैसे कैसे इसमें से डिडक्शन होते चले जाएंगे और जब फाइनली सारे डिडक्शन हो जाएंगे तब हमारी निकलेगी इनकम ऑफ टैक्स, यानी कि जिस पे हमें टैक्स देना है। देखते हैं और कौन सी बचत इसमें है। इसके आगे हम लोग चलेंगे तो यहाँ पे देखेंगे हाउस प्रॉपर्टीज़ में इनका एक लोन है जिस पे इन्होंने अस्सी हज़ार रुपये का मूलधन और ब्याज। यहाँ पे दो चीज़ें होती हैं, जब आप कोई हाउस ख़रीदते हैं, हाउस प्रॉपर्टी लेते हैं, तो उस पर जो आप पेड करते हैं, जो भी आप उस पर मूलधन और ब्याज पेड करते हैं, वो दोनों आपका यहाँ पे माइनस होता है। तो यहाँ पे ये आपका जो हाउस लोन पे ब्याज लगता है, सॉरी ये आपका ब्याज है, और इसके बाद जो आपका मूलधन वापस होता है वो आपका एक आगे सेक्शन है उसके अंदर जाएगा। तो यहाँ पे आपका ये ब्याज इतना पेड हुआ है इस साल में जो आपके हाउस लोन पे गया है, तो वो यहाँ से अब माइनस हो जाएगा। तो आप देखेंगे पहले हमारी ग्रॉस इनकम थी पचपन पाँच लाख पचपन हज़ार इक्या इक्कीस रुपये, अब उसमें से अस्सी हज़ार दो सौ चालीस रुपये माइनस हो गए। तो अब आपकी जो ग्रॉस इनकम बची, यानी कि वो अब आपकी सॉरी जो अब इनकम बची डिडक्शन के बाद वो बची चार लाख चौहत्तर हज़ार सात सौ इक्यासी रुपये। तो यहाँ तक कि आपने देखा एक स्टैंडर्ड डिडक्शन माइनस हो गया और एक का एक आपका हाउस लोन का इंटरेस्ट माइनस हुआ है यहाँ पे। अब हम लोग आगे बढ़ते हैं, आगे देखेंगे सेक्शन 80 सी। सेक्शन 80 सी के तहत आपकी बहुत सारी बचतें आती हैं, लेकिन इसकी लिमिट होती है 1.5 लाख की ही। तो आप इसमें 1.5 लाख तक आप बचत कर सकते हैं। किस किस के माध्यम से कर, कर सकते हैं देखेंगे। पहले नंबर पे है जीपीएफ, सीपीएफ और वीपीएफ के माध्यम से। जीआई यानी ग्रुप इंश्योरेंस, तो आपको पता है ग्रुप इंश्योरेंस हम लोगों का एक हज़ार चवालीस रुपये अभी तक कर रहा था, तो वो माइनस हो जाएगा। दूसरा है LIP tax saving mutual fund. अगर आप में से कोई tax saving mutual fund ELSS लेता है, ठीक है, एसआईपी कराता है या स्टाम्प ड्यूटी लगाता है या रजिस्ट्रेशन फ़ीस या इक्विटी, इस तरीके के कोई भी कहीं भी इन्वेस्टमेंट करता है तो वो यहाँ पे शो करके आप अपने ग्रॉस इनकम से माइनस करवा सकते हैं। मान लीजिए आपने कोई प्लॉट ख़रीदा, उस प्लॉट की रजिस्ट्री में आपको एक लाख या पचास हज़ार या डेढ़ लाख रुपए लगा, तो वो भी आप यहाँ पे शो कर सकते हैं। या आपने कोई म्यूचुअल फंड ले रखा है, उसकी एसआईपी आप दे रहे हैं, तो वो आपकी जितनी एसआईपी पूरे साल में गई है वो आप यहाँ पे कैलकुलेट करके दे सकते हैं। आगे बढ़ते हैं, आगे है एनपीएस। तो कुछ लोगों का एनपीएस भी कट रहा है, यहाँ पे देखिए ये एनपीएस यहाँ पे कटा हुआ है चौवन हज़ार छः सौ अस्सी रुपये, तो ये आपका यहाँ पे अब ग्रॉस इनकम से माइनस हो जाएगा। इसके बाद देखिए एनएससी भी है, एनएससी आप दे सकते हैं, एलआईसी है, पीपीएफ है। तो यहाँ पे देखिए पीपीएफ में कुछ यहाँ पे अमाउंट डाला गया है करीब छत्तीस हज़ार, तो अब ये भी यहाँ से माइनस हो जाएगा। और इस तरीके से आप देख सकते हैं आगे आपका सुकन्या समृद्धि भी है, एट्टी सी के तहत आता है। दूसरा एच बी लोन प्रिंसिपल, अब देखिए यहाँ पे प्रिंसिपल आया है, यानी कि जो भी आपका हाउस लोन था उस पे जो प्रिंसिपल आपने <clears throat> इस सत्र में दिया, इस फाइनेंशियल ईयर में दिया, तो उसको यहाँ पे इंक्लूड करेंगे। देखिए यहाँ पे इन्होंने पचहत्तर हज़ार छः सौ चार रुपये का प्रिंसिपल भी पेड किया है। तो आपने देखा इंटरेस्ट यहाँ पे इन्होंने अस्सी हज़ार के आसपास पेड किया था और जो प्रिंसिपल पेड किया है वो पचहत्तर हज़ार के आसपास पेड किया, तो ये दोनों आपके माइनस हो रहे हैं। तो हाउस लोन लेने वालों को काफ़ी कुछ हम कहेंगे सहूलियत मिल जाती है।
आगे आप देखेंगे फिर आता है सेक्शन एट्टी सी सी और सेक्शन एट्टी सी सी डी। तो इन दोनों सेक्शन के बारे में मैं आपको ब्रीफ से आगे बताऊंगा, क्योंकि इसमें जो डिडक्शंस होते हैं वो जैसे आपने कोई पेंशन फंड ले रखा है या केंद्रीय केंद्र सरकार का कोई पेंशन फंड ले रखा है, या इसके अलावा आपने कहीं पे कोई किसी दूसरी संस्था या किसी कंपनी का कोई फंड ले रखा है, तो उसके तहत जो इनकम होती है, जो आप उसमें जो देते हैं एसआईपी के माध्यम से या किसी भी तरीके से जो आपकी किस्त जाती है वो इसमें आता है। तो इस तरीके से टोटल यहाँ पे जो आपकी ये एट्टी सी के तहत बचत इनकी थी, तो वो ये सारी बचत आपकी अब जो ग्रॉस इनकम थी, कितनी बची थी ग्रॉस इनकम, चार लाख चौहत्तर हज़ार जो अब ग्रॉस इनकम से कट के बचा था, उसमें से अब ये टोटल अमाउंट यहाँ पे जितना भी एट्टी सी में आपका आ, दिया हुआ है ये सारा माइनस हो जाएगा। तो ये सारा माइनस होने के बाद अब देखिए ये सारा आप अगर ऐड करेंगे तो ये हो सकता है डेढ़ लाख से ज़्यादा बनेगी, लेकिन यहाँ पे आपको डेढ़ लाख से ज़्यादा नहीं लेना है। तो देखिए लास्ट में ये डेढ़ लाख ही लिखा जाएगा। मान लीजिए यहाँ पे आपने इन्वेस्ट किया है दो लाख, तीन लाख, पाँच लाख भी, उससे मतलब नहीं है, आपको यहाँ पे डेढ़ लाख ही अपना माइनस हो पाएगा आपके ग्रॉस इनकम से। तो अब यहाँ पे आप देखेंगे, अब अगला सेक्शन आता है, तो यहाँ पे आप देखेंगे rebate under NPS contribution, तो यहाँ पे अभी कुछ नहीं दिया हुआ है। इसके बाद फिर आपका यहाँ पे देखेंगे तो ये देखिए अब इनका यहाँ पे टोटल इनकम यानी कि एक से आठ तक की सारा राउंड ऑफ जो टोटल इनकम है वो इनकी बन रही है तीन लाख चौबीस हज़ार दो सौ इक्यासी रुपये। यानी कि आपने ग्रॉस इनकम देखी थी इनकी थी छः लाख के आसपास, लेकिन अब जो टैक्स वाली इनकम इनकी बची वो तीन लाख चौबीस हज़ार बची। तो आप समझ सकते हैं जब तीन लाख के अंडर में आप आ गए यानी पाँच लाख के अंदर आ गए तो आपका टैक्स तो लगना ही नहीं है, क्योंकि पाँच लाख तक आपका कोई टैक्स नहीं है। उस स्लैब को आप पिछली वीडियो में देख लीजिएगा, ढाई लाख तक आपका फ्री होता है और ढाई लाख के ऊपर जो इनकम बनती है उस पर आपका पाँच परसेंट होता है, लेकिन वो एट्टी सी एट्टी सेवन ए के तहत आपको साढ़े बारह हज़ार की छूट मिलने के कारण वो माइनस हो जाता है, इसलिए पाँच लाख तक इस पर कोई टैक्स नहीं है। तो अब अभी आप देखेंगे इनका जो है जो रिबेट मिला है वो इसका तीन हज़ार सात सौ उन्यासी रुपये रिबेट इनको मिल गया और tax after rebate eighty C में इनको ढाई हज़ार की छूट मिल गई। तो इस तरीके से इनका टैक्स जो टोटल पेबल टैक्स था वो तीन हज़ार दो सौ सत्तासी रुपये था, ठीक है। और ये इनका डिडक्ट हुआ है, लेकिन इनका कुछ पहले का भी टैक्स एडवांस टैक्स कटा होगा, जिसकी वजह से ये इनका पैसा माइनस होगा। आप देखेंगे क्योंकि यहाँ पे ज़ीरो ज़ीरो टैक्स था, यहाँ पे टैक्स इनको काटना ही नहीं चाहिए था, लेकिन यहाँ पे इन्होंने तीन हज़ार दो सौ सत्तासी रुपये टैक्स काटा है, जो कि इन्हें रिफ़ंड मिलेगा, वापस मिलेगा। आप देखिए यहाँ पे माइनस तीन हज़ार दो सौ सत्तासी रुपये लिखा हुआ है। तो ये पैसा इनको रिफ़ंड होगा इनके इनकम टैक्स जब ये अपना इनकम टैक्स रिटर्न फाइल करेंगे। तो अब आपको क्या करना है, आपने अपना ये फॉर्म 16 देख लिया। अब जितना भी आपका यहाँ पे डिडक्ट हुआ है इनकम टैक्स, उसको हम लोग मैच करेंगे फॉर्म 16 से 26AS से। तो अब हम इनका 26AS check कर लेते हैं और वहाँ पे देख लेते हैं ये जो इनका तीन हज़ार दो सौ सत्तासी रुपये माइनस शो कर रहा है, ये वहाँ पे शो कर रहा है कि नहीं। तो अब हम लोग चलते हैं इनकम टैक्स 26AS check करेंगे। तो आपको गूगल क्रोम पे इनकम टैक्स ओपन करना होगा। इनकम टैक्स जैसे ही आप यहाँ पे ओपन करेंगे तो आपका ये पेज खुल जाएगा। इस पेज पे आपको इनकम टैक्स वाला पहला पेज होगा, इसको आप ओपन कर लेंगे। ओपन करने के बाद आपका इनकम टैक्स वाला ये पेज खुल जाएगा। ये वाला पेज हटा देंगे ऐड वाला। इसके बाद आप देखेंगे तो यहाँ पे आपको रजिस्ट्रेशन योरसेल्फ और लॉगिन हेयर और फॉरगेट पासवर्ड का ऑप्शन आएगा। अगर आप पहली बार भर रहे हैं तो आपको सबसे पहले अपना रजिस्ट्रेशन करवाना होगा। रजिस्ट्रेशन करना बहुत ही ईजी होता है, अपना पैन और आधार लेके आप आराम से रजिस्ट्रेशन कर सकते हैं। तो अब यहाँ पे इनका पहले से ही हमने रजिस्ट्रेशन कर रखा है क्योंकि इनका इनकम रिटर्न पिछली बार मैंने ही भरा था। तो अब मैं इसको लॉगिन करूँगा। तो आप जैसे लॉगिन पे जाएंगे, चलिए देखते हैं, तो ये आपका इस तरीके से खुल जाएगा। तो यहाँ पे आप सिस्टम में अपने पासवर्ड को सेव कर दीजिए और इनका जो भी पैन कार्ड है उसको यहाँ से सेलेक्ट कर लीजिए। तो देखिए यहाँ पे पैन कार्ड आ जाएंगे जितने भी यहाँ पे लगे थे, ये देखिए। तो यही है इनका, और इनका पासवर्ड इसने ले लिया है क्योंकि पहले से सेव था। और अब हम इसको ओपन कर देंगे यहाँ पे कैप्चा डाल के। और इसको फिर हम सबमिट कर देंगे यहाँ पे लॉगिन पे। जैसे आप लॉगिन पे सबमिट करेंगे तो इसको आप कंटिन्यू कर दीजिएगा। तो ये देखिए आपका डिटेल खुल के आ जाएगा। तो अभी आपको क्या करना है, यहाँ पे आप नीचे आएंगे तो देखेंगे यहाँ पे दो ऑप्शन बने हुए हैं, एक अपडेट का और एक स्किप का। तो आप सीधे से स्किप कर दीजिए इसको। जैसे आप स्किप करेंगे तो आप नेक्स्ट पेज पे आ जाएंगे, इस पेज पे। अब यहाँ पे आने के बाद यहाँ पे आप एक चीज़ चेक कर सकते हैं कि आपके जो पिछले रिटर्न्स हैं वो यहाँ पे शो करेंगे, आपके कितने पिछले रिटर्न्स फिल किए गए हैं वो यहाँ से शो कर सकते हैं। और नया वाला इनकम टैक्स रिटर्न फिल करने के लिए आप यहाँ पे क्लिक करेंगे और 26AS देखने के लिए my account पे आप क्लिक करेंगे। तो हम यहाँ पे 26AS check करना चाह रहे थे तो my account पे जाएंगे और उसके बाद यहाँ पे व्यू form 26AS credit यानी कि पहला वाला ऑप्शन जो है उस पर क्लिक कर देंगे। जैसे हम इस पर क्लिक कर देंगे तो आप देखेंगे आपके पास इस तरीके से एक ये खुल जाएगा और यहाँ पे ग्रीन कलर में लिखा है कंफर्म, तो आप कंफर्म कर देंगे। जैसे आप कंफर्म कर देंगे तो ये इस तरीके से नया पेज खुल जाएगा और यहाँ पे देखिए, यहाँ पे एक ये पॉइंट बना हुआ है, यहाँ पे I agree, इसको आप परमिशन दे देंगे और यहाँ पे टिक लगा देंगे। जैसे आप टिक लगा देंगे इस तरीके से और उसके बाद यहाँ पे देखिए प्रोसीड का ऑप्शन है और यहाँ पे जाके आप इसको प्रोसीड कर दें। जैसे आप प्रोसीड कर देंगे तो फिर आप देखेंगे यहाँ पे आपको एक ऑप्शन मिल रहा है click view credit form 26AS, 26AS पे आप क्लिक करेंगे। जैसे 26 form AS पे आप क्लिक करेंगे तो यहाँ पे इस तरीके से 26AS खुलेगा। इसमें आपका असेसमेंट ईयर पूछेगा, तो असेसमेंट ईयर आपको पता है 2020-21 आपका रहेगा, तो इसको आप 2020-21 सबमिट करेंगे और व्यू एज में आप डालेंगे HTML और उसके बाद व्यू डाउनलोड पे क्लिक करेंगे, या फिर आप एक्सपर्ट टू PDF में भी कर सकते हैं, इसको PDF में कन्वर्ट करके अगर आपको किसी को भेजना है। तो यहाँ पे हमने व्यू डाउनलोड किया। जैसे व्यू डाउनलोड हमने किया तो आप नीचे जाके चेक कर सकते हैं, यहाँ ऊपर आपका डिटेल दिया रहेगा। अब आप देखेंगे यहाँ पे टैक्स जो डिडक्ट हुआ है यानी जो कटा है वो देखिए वही तीन हज़ार दो सौ सत्तासी रुपये इनका टैक्स कटा है। तो अब आप समझ सकते हैं कि इनका जो फार्म 16 था उसमें जो टैक्स कटा है वो बिल्कुल सही कटा है। अब आप अपना इनकम टैक्स रिटर्न फाइल कर सकते हैं। तो यही चीज़ें आपको चेक करना होता है। यहाँ पे टोटल इनकम भी देखिए आपकी शो हो रही है छः लाख पाँच हज़ार इक्कीस रुपये और जो टोटल आपका डिडक्ट हुआ है वो भी आपका शो हो रहा है। तो इस तरीके से आपको अपना फॉर्म 26 ज़रूर चेक करना चाहिए, उसके बाद ही आपको अपना रिटर्न भरना चाहिए। अगले वीडियो में मैं आपको बताऊंगा कि इनकम टैक्स रिटर्न कैसे भरेंगे। तो अगर आपको वीडियो पसंद आए तो प्लीज़ को लाइक करें, शेयर करें, हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल मत भूलें, क्योंकि यहाँ पे आपको मिलेगी क्वालिटी वीडियो पूरे विश्वास के साथ। जय हिंद, जय भारत।